Dear students, ICSE poems के इस सीरीज़ में आज जो पोएम हम डिस्क्राइब करने जा रहे हैं वो पोएम है ABOU BEN ADHEM. ICSE poem का ये नाइन्थ पोएम है और ये लिखा गया है by Leigh Hunt. Means the writer of the poet of this poem is Leigh Hunt. Leigh Hunt was a poet of 19th century. Basically, he was an editor, and apart from being the being an editor, he was also a poet, an essayist, a writer. He has chosen this poem to write about ABOU BEN ADHEM, who was a priest of 777 AD. Basically, he was a king, king of Balkh. ABOU BEN ADHEM was a king of Balkh and he led a noble life on the basis of Quran. Actually, he had equal love for all the religion, but his lifestyle was based on the principles of Quran. और इसी के हिसाब से उन्होंने यानी लोगों को इस पोएम के द्वारा समझाने की कोशिश भी किया है। ये पोएम बेसिकली एक ही चीज़ की आइडिया कन्वे करता है कि कोई भी व्यक्ति अगर गॉड से प्यार कर, गॉड का ब्लेसिंग्स चाहता है तो उसे क्या करना चाहिए। गॉड का ब्लेसिंग्स पाने के लिए क्या इंसान को मंदिरों में, मस्जिदों में, गुरुद्वारों में, चर्च में जाकर गॉड की पूजा करने से क्या गॉड खुश हो जाता है? बिल्कुल नहीं। यहाँ पर लेहंट इस चीज़ को नहीं मानता, यानी ABOU BEN ADHEM इस चीज़ को ABOU BEN ADHEM के माध्यम से लेहंट ये कहना चाहता है ये गलत है। ABOU BEN ADHEM का मानना था कि अगर हमें गॉड का ब्लेसिंग चाहिए तो हमें अपने फेलो बीइंग से प्यार करना होगा, यानी अपने पड़ोसियों से, अपने लोगों से, अपने साथियों से, अपने दोस्तों से, इंसानों से प्यार करना होगा। और अगर हम इंसान से प्यार करते हैं तो गॉड खुश होता है और गॉड हमें ब्लेसिंग्स देता है। ये गॉड का ब्लेसिंग्स यानी गॉड को खुश करने का ये सबसे अच्छा तरीका है ABOU BEN ADHEM का। ये पोएम बेसिकली देखा जाए तो दो चीज़ के, इसी दो चीज़ के थीम पर बेस किया हुआ है। पहला कह सकते हैं लव फॉर मैनकाइंड, यानी इंसान के लिए प्यार, यानी love to humanity is the best service, best service for God. और तो इस तरह से अगर देखा जाए तो यही प्रिंसिपल विवेकानंद का भी था, विवेकानंद का भी सेम प्रिंसिपल्स है और उसी प्रिंसिपल्स को ये भी यहाँ पर ये करता है, service to humanity is the service to God, service to mankind is the service to God. ये विवेकानंद का ही प्रिंसिपल था। और यहाँ पर ABOU BEN ADHEM जो 1777 में जो एक सेंट थे सूफी सेंट, उनका भी यही मानना था। दूसरा थीम यहाँ पर लव ऑफ गॉड, यानी गॉड का प्यार किसको मिलता है, गॉड का प्यार किससे गॉड खुश होता है, किसको गॉड प्यार करता है, इस चीज़ को दिखाया हुआ है। तो इस पोएम को अगर हम लोग पूरी तरह से अच्छी तरह से लास्ट तक अगर सुनते हैं, देखते हैं, तो ICSE स्टूडेंट के लिए ये उसके एग्ज़ाम में तो काफ़ी हेल्पफुल हो ही सकता है अच्छा मार्क्स स्कोर करने के लिए, साथ में इंसान को एक सही ज़िंदगी जीने का एक तरीका भी समझाता है। सो, अब ज़्यादा बिना कुछ इंट्रोडक्शन दिए हुए हम पोएम के लाइंस पर आते हैं। ये पोएम एक्चुअली 18 लाइन का पोएम है और इसमें एक कपलेट फॉर्म यानी दो लाइन करके एक राइम लिया गया है। एक्चुअली इसका जो राइम पैटर्न है A B A B A B, इसी राइम पैटर्न पर ये पूरा पोएम लिखा गया है। हम इसके फर्स्ट स्टेंजा में आते हैं और इसका जो स्टार्टिंग का पॉइंट है वह है ABOU BEN ADHEM may his tribe increase. Actually in the very first line the poet says here may his tribe increase का मतलब है कि ले हंट ये विश करता है कि जिस तरह से ABOU BEN ADHEM लोगों से प्यार करने वाले, लोगों का भला करने वाले, लोगों का अच्छे करने वाले व्यक्ति थे, तो इनकी तरह के जो लोग हैं उनकी संख्या इस समाज में, इस वर्ल्ड में बढ़नी चाहिए। ये है मे his tribe increase का मतलब। अगर हम इनके डेली रूटीन को देखें या हम अगर सेकेंड लाइन को डिस्क्राइब करें तो इससे पहले ये समझना ज़रूरी है कि ABOU BEN ADHEM हर समय दूसरे के भलाई के बारे में ही सोचते थे। ये हर समय लोगों का उपकार करते थे, लोगों का अच्छा करते थे और भर दिन ये करते करते रात में जब आते थे तो बहुत पीसफुल नींद इन्हें आती थी। ये घटना ABOU BEN ADHEM के ज़िंदगी के एक रात की है जो इस पोएम में लिखा गया है। और आज की रात क्या हुआ ABOU BEN ADHEM के साथ, उसी को हम देखेंगे। यहाँ पर सेकेंड लाइन में कहता है कि awake one night from a deep dream of peace. पूरे दिन के थकान के बाद जब ABOU BEN ADHEM रात में सोए हुए थे तो अचानक इनकी नींद खुल गई। और जब नींद खुली तो इन्होंने देखा, उन्होंने क्या देखा कि उनका जो रूम है वो चांदनी से नहाई हुई है। So moon light in the room. और इसी मून लाइट में एक व्यक्ति बैठा हुआ है। वो व्यक्ति उस मून लाइट में बैठा हुआ ऐसा लगता है जैसे लाइक लिली इन ब्लूम, जैसे कोई लिली फ्लावर खिला हुआ हो। वो कौन बैठा हुआ था? बैठा हुआ व्यक्ति वो एक एंजल था। कहता है an angel writing in a book of gold, यानी एक एंजल वो बैठा हुआ था उस रूम में और वो कुछ लिख रहा था। कहाँ लिख रहा था? In a book of gold, यानी गोल्डन बुक में। गोल्डन मतलब हेवनली बुक में वो कुछ लिख रहा था। So just in the first four lines of the poem we have seen in the first line that ABOU BEN ADHEM Poet wishes that his tribe may increase, awoke one night from the deep dream and he saw that an angel was sitting in his room and he was writing something in a book of gold. Next जो इसका लाइन है, exceeding peace had made Ben Adhem bold. जब अपने घर में पोएट ने देखा कि एक एंजल, यानी ABOU BEN ADHEM ने देखा कि एक एंजल वहाँ बैठा हुआ है और वो कुछ लिख रहा है, तो काफ़ी बोल्ड होकर, क्योंकि internally ABOU BEN ADHEM was very bold because he did not do any wrong. जो कोई आदमी कोई गलती नहीं करता है वो इंटरनली बोल्ड होता है, और ABOU BEN ADHEM बहुत बोल्ड पर्सन था अंदर से, क्योंकि वो हर समय लोगों को उपकार करता था, कभी किसी का बुराई नहीं सोचता था। तो बहुत बोल्ड होकर वो उस एंजल के प्रेजेंस में जाता है और उससे पूछता है, what writest thou, O angel तुम यहाँ क्या लिख रहे हो? इसकी आवाज़ को सुनकर वो एंजल अपना सर उठाता है। The vision raised his head and with a look made of all sweet accord, और एकदम स्माइलिंग फेस के साथ, एकदम सूथिंग इफेक्ट के साथ वो यहाँ पर इसके सवाल का जवाब देता है, यानी अबू के सवाल का जवाब देता है। देखते हैं अबू के सवाल, अबू का सवाल क्या था कि तुम क्या लिख रहे हो। इसके जवाब में एंजल क्या कहता है ये हम लोग देखते हैं इसके थर्ड पार्ट में। कहता है पोएट, हम्म, कि एंड is mine, जो तुम यहाँ लिख रहे हो, यहाँ पर पोएट ने इसके थर्ड लाइन में कहा कि जवाब, जवाब दिया, the name of those who love the Lord, मैं उस व्यक्ति का नाम लिख रहा हूँ जो भगवान से प्यार करता है। The name of those who love the Lord means I am writing the name of that person who loves God. तो अब वो पूछता है नेक्स्ट में कि and mine, and is mine one, क्या तुमने मेरा नाम लिखा है? गॉड से प्यार करने वाले के लिस्ट में क्या तुमने मेरा नाम लिखा है? तो एंजल जवाब देता है, क्या जवाब देता है? Nay, not so, means no, no, I have not written your name, your name is not included in the list of that person who loves God. बड़ा दुख, दुख हो जाता है, यानी अबू दुखी हो जाता है। तो बहुत ही लो वॉइस में अबू स्पोक मोर लो, बहुत ही लो वॉइस में वो पूछता है, कहता है या एक रिक्वेस्ट करता है। क्या करता है? I pray दी then, O angel, मेरा रिक्वेस्ट है तुमसे कि तुम मेरा नाम लिख लो। Write me as one that loves his fellow man, मेरा नाम उस आदमी के लिस्ट में लिख लो जो इंसानों से प्यार करता है। तुम एक लिस्ट है जो गॉड से प्यार करता है, एक लिस्ट है जो इंसान से प्यार करता है। तो गॉड से प्यार करने वाले में अगर मेरा नाम नहीं लिख पा रहे हो तो इंसान से प्यार करने वाले की लिस्ट में मेरा नाम लिख लो।
और यहाँ पर angel wrote and vanished, angel उसके रिक्वेस्ट को मान लेता है और उसका नाम इंसानों से प्यार करने वाले की लिस्ट में लिखकर वहाँ से गायब हो जाता है। द नेक्स्ट नाइट, फिर दूसरी रात वही एंजल फिर वापस आता है with a great awakening light, बहुत ही एक तरह से ड्रेजलिंग लाइट के साथ, एक चमकती हुई प्रकाश के साथ वह एंजल फिर से वापस आता है दूसरी रात में और फिर से इसकी नींद खुल जाती है। नींद खुलती है तो ये एंजल उसे एक लिस्ट दिखाता है। ये एक तीसरा लिस्ट है। ये लिस्ट कौन सा है? दोनों लिस्ट को देखकर गॉड ने जो लिस्ट बनाया है, गॉड यहाँ लिस्ट बनाया है कि अब गॉड किससे प्यार करता है। इन गॉड के सामने दो लिस्ट था, जो उससे प्यार करता था और जो एक इंसान से प्यार करता था। दोनों लिस्ट को देखकर गॉड ने एक लिस्ट बनाया और इसमें गॉड उसका नाम लिखा है जिससे गॉड प्यार करता है। कहता है यहाँ पर the it came again with a great awakening light and showed the names whom love of God had blessed and lo, और देखो इस लिस्ट में ABOU BEN ADHEM's name led all the rest. ABOU BEN ADHEM का नाम गॉड वाले लिस्ट में सबसे ऊपर था, यानी गॉड सबसे ज़्यादा प्यार किससे करता था? तो ABOU BEN ADHEM से। तो इसका मतलब ये हुआ कि गॉड उसी से प्यार करता है जो इंसानों से प्यार करता है। यानी अगर गॉड का ब्लेसिंग्स हमें चाहिए, गॉड को हम खुश करना चाहते हैं, तो हमें गॉड के बदले हमें इंसानों का भलाई करना चाहिए, इंसानों से प्यार करना चाहिए और उसी इंसानों से प्यार करने के कारण गॉड खुश होता है और हमें ब्लेसिंग्स देता है। तो इसी आइडिया के साथ कि love to mankind is love to God या service to mankind is a service to God के थ्योरी पर बेस किया हुआ है पोएम है और हमें इसके प्रिंसिपल्स को आज भी इसी तरह देखना चाहिए। इस तरह मैं पोएम को एंड करता हूँ और मुझे पूरा विश्वास है कि ये पोएम ICSE स्टूडेंट के लिए बहुत ही अच्छा होगा और उन्हें अच्छे मार्क्स स्कोर करने में यानी उसे काफ़ी मदद होगा। और मुझे पूरा विश्वास है कि शायद मैंने पोएम के साथ जस्टिफाई किया है और बच्चों को काफ़ी अच्छी तरह ये पोएम समझ में आएगी। Thank you, thank you very much.